हेलो एवरीवन, स्टैंडर्ड 12th में ओसी में लास्ट वीडियो में हमने जो मार्केटिंग मिक्स है उसका जो सेकंड फैक्टर था प्राइस, और उस प्राइस को डिटरमाइन करते समय कौन से कौन से फैक्टर्स जो हैं वो अफेक्ट करते हैं वो हमने देखा था। आज के इस वीडियो में हम थर्ड मार्केटिंग मिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो प्लेस वो देखेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले distribution refers to arrangement of making final product available at a place where it is required, when it is required and whatever quantity is required. कि यहाँ पे जो भी हम गुड्स जो है वो प्रोड्यूस करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से रखते हैं कि एक अरेंजमेंट होती है कि हम हमारा जो जो प्रोडक्ट है उसे जिस जगह पे जब और जो क्वांटिटी में चाहिए उस क्वांटिटी में हम अरेंजमेंट कर सकें। When the existing and expected consumer group is huge and widespread and the there and are spread in a heterogeneous geographical area, distribution plays an very vital role. कि जब हमारे जो कस्टमर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा बड़े एरिया में, वाइड एरिया में स्प्रेड होते हैं, तो एट that time हम जो हेट्रोजीनियस ग्राफिकल जो हम एरिया है वो हम इस तरह से करते हैं कि हमारा जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है वो हमें इस तरह से रखना पड़ता है कि सारे जो कंज्यूमर्स हैं उनकी जो नीड्स है उसको हम सेटिस्फाइड भी कर सकें और हम हमारा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो भी अटेन हम कर सकें। Producer does not come into direct contact with the consumer, but he has a link through various middlemen. For example, all car manufacturer have distributor throughout the country. कि यहाँ पे जो प्रोड्यूसर है वो डायरेक्टली कस्टमर्स के कनेक्ट नहीं आता, बट वो उनके जो कनेक्टर्स के इंटरमीडिएट्स होते हैं उनके साथ वो कनेक्टेड होता है ताकि वो सारी जो जो प्रोड्यूस कंज्यूमर है उनके पास वो इजीली पहुँच सके। For example, all car manufacturer have distributor throughout the countries. की जो भी कार मैन्युफैक्चरिंग कंट्रीज जो मैन्युफैक्चरर हैं वो अपने जो डिस्ट्रीब्यूटर है वो पूरे तक ऑल ओवर द कंट्रीज में रखते हैं। Thus, distribution system is designed on the basis of the type of product, number of consumer, geographical area, etc. Care, uh, care is taken to the market, product reach to the customers at the at lowest possible cost. In this function, handling and storage of product are included. The distribution provide required information to the manufacturer. अब यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन का एक मोटिव क्या है कि एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना लोएस्ट पॉसिबल कॉस्ट में हम जो है वो हम हमारे कंज्यूमर तक जो गुड्स है उसे प्रोवाइड कर सके। डिस्ट्रीब्यूशन का जो काम है वो करते हैं। अब चैनल्स कौन से कौन से होते हैं, मतलब कि टाइप्स क्या हैं डिस्ट्रीब्यूशन के वो देखते हैं। फर्स्ट है direct selling and second is indirect selling. तो डायरेक्ट सेलिंग में क्या होता है कि जो प्रोड्यूसर होता है वही सारे गुड्स जो है वो डायरेक्टली सेल करने जाए, कि जो भी उनका जो गुड्स है प्रोड्यूसर वो डायरेक्टली वो सेल करने जाए। और इनडायरेक्ट सेलिंग में भी टाइप्स दिए गए कि प्रोड्यूसर जो है वो रिटेलर को दे और कंज्यूमर तक पहुँचाए, या प्रोड्यूसर जो है वो होलसेलर को पहुँचाए, होलसेलर रिटेल को, रिटेलर जो है वो कंज्यूमर को। एंड देन आफ्टर थर्ड है प्रोड्यूसर मिडलमैन को दे, वो मिडलमैन होलसेलर को प्रोवाइड करे, होलसेलर रिटेलर को प्रोवाइड करे, रिटेलर जो है वो कंज्यूमर को प्रोवाइड करे। इस तरह से लेयर बाय लेयर जो इन इनडायरेक्टली जो हम सेलिंग प्रोसेस करते हैं, जिसे हम इनडायरेक्टली इनडायरेक्ट सेलिंग जो है वो हम कहते हैं। अब हम यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग जो है वो क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, वो देखते हैं। In this method the producer himself supply the product to the buyer. Producer supply it from his factory और his own shop और his own showroom. कि यहाँ पे डायरेक्ट सेलिंग में क्या होता है कि जो सप्लायर है वही खुद अपना जो प्रोडक्ट है वो डायरेक्टली कस्टमर्स को प्रोवाइड करता है। वो उसकी फैक्ट्री में से या खुद की शॉप में से या खुद के रूम में से ही वो सारी जो प्रोडक्ट है वो डायरेक्टली वो कस्टमर को पहुँचाता है। This method of distribution is shortest and easiest method of distribution. Apart from this, selling through post, door to door selling by salesman, salesman through online shopping are also included. अब यहाँ पे, अ, डायरेक्ट सेलिंग के साथ साथ हम पोस्ट टू पोस्ट के थ्रू सेल कर सकते हैं, डोर टू डोर सेल कर सकते हैं सेल्समैन को अपॉइंट करके, ऑनलाइन भी हम सेल्स कर सकते हैं। ये सारे टाइप्स भी इसमें इंक्लूडेड होते हैं। In this type of distributing system there is a no layer, कि यहाँ पे कोई भी लेयर नहीं होते हैं, जीरो लेवल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यहाँ पे होती है। अब यहाँ पे डायरेक्टली इस तरह से होता है कि प्रोड्यूसर जो है वो अपने गुड्स को कंज्यूमर तक पहुँचाता है। The reach by producer to the larger consumer group it is not possible. It is also not useful for all type of product. Thus few limitations of this method. अब यहाँ पे इस मेथड के लिमिटेशंस क्या दी गई कि ये जो मेथड है वो हम सभी कस्टमर्स तक या सभी टाइप की ग्रुप ऑफ कस्टमर्स तक हम नहीं पहुँच पाएँगे। कभी-कभी कुछ कस्टमर्स ऐसे होंगे कि जिनकी जो हम ये रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट को हम फुलफिल नहीं भी कर पाएँगे। तो एक लिमिटेशन जो है वो इस मेथड की ये भी आ जाती है कि हम सब टाइप के गुड्स की या सब टाइप के कस्टमर्स तक हम नहीं पहुँच पाएँगे, और अगर हमारे कंज्यूमर जो हैं वो ज़्यादा हैं तो भी हम इस तरह की डायरेक्ट सेलिंग जो है वो हम कंज्यूमर तक नहीं पहुँच पाते हैं। देन आफ्टर सेकेंड मेथड हमें दी गई है इंडायरेक्ट सेल और sales by mediator. Indirect sales refers to the distribution by producer through more one, one और मोर मीडिएटर। कि यहाँ पे इनडायरेक्ट सेल्स का मीनिंग है कि जब हमारा जो प्रोडक्ट है वो एक से ज़्यादा मीडिएटर को हम यूज़ करके कंज्यूमर तक प्रोवाइड करें। In this method producer can reach vast consumer group through a mediator. कि यहाँ पे इस मेथड से क्या होता है कि अगर हमारे कंज्यूमर्स बहुत ज़्यादा एरिया में स्प्रेड हैं तो एट दैट टाइम भी हम मीडिएटर्स की हेल्प से सभी कस्टमर्स तक हम जो है वो ईजिली पहुँच पाते हैं। And this method is use when the price of product is low and it is more necessary in the daily life. कि कुछ ऐसी चीज़ें हों कि जिनकी प्राइस कम हो और डेली लाइफ में यूज़ होते तो ये टाइप के गुड्स को हम इस तरह की मीडिएटर की हेल्प से इजीली हम सेल कर सकते हैं। कि फॉर एग्जांपल कि गैस का सिलेंडर है, अभी तो पानी की बॉटल्स हैं वो भी हमारे पास आती हैं। तो ये क्या है कि जो हमारी डेली चीज़ें होती हैं उस डेली चीज़ों को जो पहुंचाने के लिए जो मीडिएटर का हम मीडिएटर की मदद से प्रोड्यूसर पहुंचाते हैं, that is known as a इनडायरेक्ट सेलिंग। अब इसमें भी लेवल्स हमें दिए गए single level distribution. In this distribution system, retailer is only one mediator who acquire the product from the producer and distributor it to custom consumers. Generally for specialized product such a system is adopted. कि यहाँ पे सिंगल लेवल डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो कि यहाँ पे खाली रिटेलर ही हो कि वो डायरेक्टली गुड्स परचेस करके वो सेलर को मतलब कि जो कंज्यूमर है उसे प्रोवाइड करे। कि फॉर एग्जांपल प्रोड्यूसर जो है वो रिटेलर को देते हैं और रिटेलर जो है वो कंज्यूमर को देते हैं। इस तरह से सिंगल लेवल डिस्ट्रीब्यूशन में खाली जो रिटेलर होता है वही डायरेक्ट प्रोड्यूसर के पास से गुड्स लेके वो कस्टमर तक पहुँचाता है। सेकेंड है double level distribution system. In this system of wholesaler and retailer enable the product to reach the consumers. Wholesaler buy the product from the producer in large quantity and sell it to retailer in a small quantity, who in turn sell into the customers. कि यहाँ पे होलसेलर जो है वो यहाँ पे एज अ मीडिएटर रहते हैं और रिटेलर भी रहते हैं कि होलसेलर जो है वो प्रोड्यूसर के पास से लार्ज अमाउंट में गुड्स परचेस करते हैं और जो रिटेलर होते हैं उन्हें शॉर्ट उनकी जो रिक्वायरमेंट होती है उस तरह से वो जो प्रोडक्ट है वो उनके शॉर्ट स्मॉल क्वांटिटी में उन्हें सेल करते हैं। यहाँ पे the risk of sale of for the producer as wholesale purchase is lump sum कि यहाँ पे होलसेल परचेस करते हैं इसलिए जो रिस्क होता है सेल का वो प्रोड्यूसर के लिए कम हो जाता है और होलसेल जो है वो स्टोरेज और वेयर हाउस की सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं। Sometime producer frame a retail network for each wholesale so the product can be reach to the final consumer. कि यहाँ पे समटाइम्स कुछ ऐसे रिटेल कस्टमर्स की भी अरेंजमेंट की जाती है कि जो प्रोडक्ट है वो ईजीली फाइनल कस्टमर्स तक पहुँच सके। कि डेली प्रोडक्ट जो है जैसे कि टूथपेस्ट है, सोप है, बैटरी है, शेविंग क्रीम है, ये सारी चीज़ें जो है वो इजीली डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से हमें जब भी चाहिए तब हम कंज्यूमर के पास से हमें सॉरी रिटेलर के पास से हमें इजीली मिल सकती है। तो ये हमारे लिए है डबल लेवल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का एग्जांपल कि हमें जो हमारी डेली लाइफ के लिए जो भी चीज़ें ज़रूरत होती हैं वो ज़रूरतों को हम इजीली और इजी वे में हम हमें मिल जाती हैं क्योंकि कस्ट जो प्रोड्यूसर होते हैं वो होलसेलर को then after retailer को इस तरह से अरेंज करते हैं कि हमें हमारी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो इजीली मिल सके। फिर उसके बाद यहाँ पे हमें इस तरह से चेन दी गई है कि प्रोड्यूसर जो है वो अपना गुड्स जो है वो होलसेलर को देता है, होलसेलर अब जो है वो रिटेलर को सेल करता है, रिटेलर जो है वो कंज्यूमर को सेल करता है। इस तरह से टू लेवल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का यूज़ किया जाता है। उसके बाद हमें यहाँ पे दिया कि three level distribution system. In this system, consumer and producer have a three mediator between them. The product reach the ad-, uh, agents or middleman from the producer and then it, it would be sent to the various wholesaler. This wholesaler then distribute to the retailer and the producer are only to the direct contact with the middleman. Now, uh, इस तरह से यहाँ पे थ्री लेयर्स जो हैं वो बनाए जाते हैं कि सबसे पहले जो है वो, uh, जो प्रोड्यूसर है वो एक हम कह सकते हैं कि मिडल मैन या एजेंट्स के कांटेक्ट में होते हैं, वो फिर अपना गुड्स जो है वो होलसेलर को देते हैं, होलसेलर फिर अपना गुड्स रिटेलर को देते हैं, रिटेलर जो है वो कस्टमर को देते हैं। सो इस तरह से यहाँ पे ये जो सिस्टम है उसमें जो गुड्स के लिए जो होलसेल प्रोड्यूसर है वो खाली होलसेलर के साथ ही कनेक्टेड रहते हैं और जो गुड्स जो है वो डायरेक्टली जो है वो एजेंट के थ्रू पहुँचाया जाता है और जो भी मॉनेटरी ट्रांजेक्शन है वो एजेंट्स के थ्रू ही होते हैं। This method is more useful when the production is limited or when the product is accepted to everyone. कि यहाँ पे जब हमारा जो प्रोडक्शन है वो लिमिटेड हो एट दैट टाइम इस तरह के थ्री लेवल सिस्टम जो है वो इजी रहती है। अब यहाँ पे आपको एक चेन दी गई कि प्रोडक्ट प्रोड्यूसर जो वो एजेंट को देता है, एजेंट जो है वो होलसेलर को सेल करता है, होलसेलर रिटेलर को, एंड लास्ट में जो कंज्यूमर के पास जो है वो गुड्स प्रोवाइड होते हैं। तो इस तरह से जो फाइनल गुड्स जो है वो हमारे पास कंज्यूमर से हमारे मतलब कि प्रोड्यूसर से हमारे पास इस तरह से आते हैं। तो हमने देखा कि किस तरह से हमारा ये जो गुड्स हैं वो प्राइस जो मतलब कि डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम किस तरह से करते हैं, कैसे करते हैं और कब हमें गुड्स जो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम करने की ज़रूरत पड़ती है वो हमने आज के इस वीडियो में देखे। नेक्स्ट वीडियो में हम न्यू टॉपिक के साथ मिलेंगे। Thank you.